हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार। मैं doctor Raghav Pujara, naturopathy consultant, life coach. दोस्तों, शरीर मात्रम खलु धर्म साधनम, इस शरीर को धर्म के लिए साधन माना गया है। इतना ही नहीं, अगर हम लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं तो भी यही शरीर काम में आने वाला है। तो ऐसे शरीर की सफाई के बारे में हमने सोचा है? अगर हम अपने घर की भी हफ्ते में एक बार डीप क्लीनिंग करते हैं, अगर हम अपनी गाड़ी को भी अच्छे से इंटरनली क्लीन करवाते हैं, तो इस महामूली कीमती शरीर के बारे में कभी हमने सोचा कि क्या सिर्फ नहाने से इसकी सफाई हो जाती है? इसके इंटरनल पार्ट और इंटरनल कचरे के बारे में हम कब सोचेंगे? अगर हम हेल्दी रहना चाहते हैं तो हमें इंटरनल detoxification के बारे में सोचना होगा। आज के इस pandemic में जो सबसे ज़्यादा काम में आई ऐसी एक naturopathy treatment के बारे में हम आज बात करने वाले हैं, जो बहुत सारे रोगों में काम में आती है, फ़ायदा करती है, रोगों को दूर करती है। इतना ही नहीं, हेल्दी रहने के लिए भी ये बहुत ही ज़रूरी है। ऐसी treatment का नाम है वराल स्नान, भाप स्नान, या इसे इंग्लिश में कहते हैं steam bath. तो आइए जानते हैं steam bath के बारे में। ये steam bath क्या है, कैसे इसको ले सकते हैं, इसकी पद्धति क्या है, क्या इसके बेनिफिट्स है, कौन से रोगों में फ़ायदा करता है, और इतना ही नहीं क्या सावधानियां रखनी चाहिए, इसके क्या side effects हैं, ये सभी के बारे में आज हम जानेंगे। ये video बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आप steam bath के बारे में जानते हैं तो ये आपको बहुत सारी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देगा। अगर आप नहीं चाहते हैं, नहीं जानते हैं तो डेफिनेटली ये video आप एंड तक देखिए, आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेगी। तो आइए जानते हैं steam bath के बारे में। steam bath क्या है? तो दोस्तों, हमारे शरीर का कच, शरीर के कचरे को निकालने के लिए कुदरत ने एक व्यवस्था रखी है जिसे एक्सक्रीटरी सिस्टम कहते हैं, जिसमें किडनी आ जाती है, यूरिनरी सिस्टम आ जाती है, जिसमें हमारी स्टूल पास करने की व्यवस्था आ जाती है, और हमारे शरीर के सबसे वाइडेस्ट एरिया यानी कि हमारी स्किन, जिसमें से हम पसीने के रूप में सारा कचरा बाहर निकालते हैं। तो स्टीम ये एक स्नान है, जैसे हम पानी से नहाते हैं उसी तरह से हमें स्टीम से नहाना है, भाप से नहाना है, जिससे हमारे शरीर के एक एक रोम छिद्र खुल जाते हैं और उससे पसीना ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में निकलता है और पसीने के माध्यम से शरीर का पूरा कचरा बाहर निकलता है। आजकल स्पा हो या कोई भी वेलनेस सेंटर हो, steam bath के बिना अधूरा है। आजकल हमने देखा है कि स्टीम रूम कई तरह के बनाए जाते हैं और एक बॉक्स होता है स्टीम का, स्टीम की पेटी जिसे कहते हैं। तो steam bath लेने की पद्धति क्या है? तो ऐसा एक बॉक्स होता है जिसके अंदर इंसान को बिठाया जाता है। इस बॉक्स को बॉक्स के अंदर नली होती है जिसमें से स्टीम निकलती है और उसको कुकर के साथ या फिर स्टीम मेकर कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो उसके साथ जॉइंट किया जाता है, कनेक्ट किया जाता है और गर्मी की वजह से उसमें भरा हुआ पानी जो है वो उबलता है और उसकी जो स्टीम आती है उससे हमारे शरीर को स्नान मिलता है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम उसमें पानी के अंदर औषधियाँ भी डाल सकते हैं और औषधियों वाली स्टीम भी ले सकते हैं। ये एक स्टीम लेने की प्रक्रिया है। steam bath लेने के कई सारे फ़ायदे हैं, जिसमें से सबसे बड़ा फ़ायदा जो हमें दिखता है वो फ़ायदा है फैट बर्निंग। जी हाँ दोस्तों, steam bath लेने से हमारी जो बॉडी की एक्स्ट्रा फैट है, एक्स्ट्रा चर्बी जो जमा हुई है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में डिक्रीज़ होती है, फैट बर्निंग होती है। अगर हम सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट स्टीम ले ले तो उसमें हम तीन सौ तक कैलोरी जला सकते हैं। जी हाँ, सोचिए, सिर्फ नहाने से कैलोरी बर्न होती है, तो इससे अच्छा बेनिफिट क्या हो सकता है कि सिर्फ steam bath लेने से हम वेट लॉस कर सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारे फ़ायदे हैं, जिसमें सबसे बड़ा फ़ायदा है वो है detoxification. ये हमें इंटरनली डिटॉक्सिफाई करता है। हमारे बॉडी के एक एक रोम छिद्र, हमारे बॉडी के एक एक पोर्स खुल जाते हैं और शरीर का कचरा बाहर निकलता है। ये हमारी एक्सक्रीटरी सिस्टम को एनहांस करता है और इसकी वजह से हमारे सारे ऑर्गन्स जो कचरा निकालने वाले हैं वो बहुत ही पावरफुली सारा कचरा निकालते हैं। बॉडी की आंतरिक सफाई इससे होती है, जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है, पूरे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और छोटी से छोटी कैपिलरीज में भी ब्लड सर्कुलेशन होता है। जब हमारे शरीर में कचरा इकट्ठा होता है तभी ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है। तो ये steam bath लेने की वजह से ना सिर्फ कचरा दूर होता है बट उसके साथ साथ ब्लड सर्कुलेशन भी पावरफुल होता है। तो दोनों प्रोसेस हमारे बॉडी की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसके अलावा ये मस्कुलर स्ट्रेस को दूर करता है, मस्कुलर बॉडी को एनहांस करता है। शरीर में कहीं भी पेन हो, मस्कुलर स्ट्रेस स्ट्रेच हो गया हो, कहीं भी मस्कुलर प्रॉब्लम्स चल रहे हो तो इसमें हमें ज़रूर steam bath लेना चाहिए। इसके अलावा इसकी एक बहुत बड़ी खासियत ये है कि ये स्ट्रेस को दूर करता है। जी हाँ दोस्तों, आजकल स्ट्रेस का माहौल छाया हुआ है, लोग कई सारे बहुत ही डिप्रेशन में और स्ट्रेस में घूम रहे हैं। तो ऐसे माहौल में अगर आप स्ट्रेस में हैं तो ज़रूर steam bath लीजिए, पूरा बॉडी रिलैक्स हो जाएगा। मेंटल और फिजिकल दोनों तरह के रिलैक्सेशन हमें steam bath से मिलते हैं। इसके अलावा ये हमारे बॉडी को इम्यूनाइज करता है, ये हमारे बॉडी की immunity को एनहांस करता है, बूस्ट करता है। हमारे बॉडी के एक एक इम्यून ऑर्गन ये steam bath लेने की वजह से अच्छे से काम करते हैं, पावरफुली काम करते हैं और इसकी वजह से हमारी जो immunity सिस्टम है वो बहुत ही फास्ट हमें रिजल्ट देती है, बूस्ट होती है। तो ये सारे बेनिफिट steam bath से होते हैं। इतना ही नहीं, एक सबसे विजिबल बेनिफिट जो है वो है हमारी ब्यूटी। जी हाँ दोस्तों, steam bath लेने से हमारी एक्सटर्नल स्किन का जो टोन है वो बहुत ही नॉर्मल और नेचुरल हो जाता है। तो हमारी नेचुरल ब्यूटी जो है वो निखर के बाहर आती है और अगर हम सांवले भी हैं तो भी वो नेचुरल ब्यूटी बाहर आती है। तो इस तरह से ये जो naturopathy का steam bath है वो बहुत सारे डिजीज़ में फ़ायदा करता है, लेकिन हमारी इंटरनल हेल्थ और हमारी स्ट्रेंथ को बहुत ही पावरफुल करता है। ये सारे फ़ायदे steam bath के हो, होते हैं। इसके अलावा steam bath कई सारे रोगों में भी फ़ायदा करता है। सबसे बड़ा फ़ायदा तो मोटापे में होता है। वेट लॉस करना है तो steam bath बहुत ही ज़रूरी है, नेसेसिटी है। और अगर शरीर में जोड़ों के दर्द हो, कहीं भी पेन हो, तो पेन मैनेजमेंट करने के लिए steam bath बहुत ही उपयोगी है। जोड़ों का दर्द हो, कहीं भी जॉइंट पेन हो, तो ये सारे पेन में ये फ़ायदा करता है। वायु के कितने भी रोग हों, वायु के सभी रोगों के अंदर steam bath बहुत ही लाभकारी है। इसके अलावा ये यूरिक एसिड रिलेटेड प्रॉब्लम में फ़ायदा करता है, कफ रिलेटेड प्रॉब्लम में फ़ायदा करता है, ये हमारे डाइजेशन को अच्छा करता है, ब्लड सर्कुलेशन के कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसमें ये फ़ायदा करता है। दोस्तों, जब हमारी कोरोनरी आर्टरी ब्लॉक होती है और हमें हार्ट अटैक आता है तब हमें पता चलता है कि आर्टरी ब्लॉक हुई है। लेकिन इसके अलावा कई सारे बॉडी में छोटे छोटे ब्लॉकेजेस होते हैं, ये ब्लॉकेजेस को ये steam bath निकाल देता है और हमारे बॉडी बॉडी को हेल्दी बनाता है। ये सारे तो डायरेक्ट बेनिफिट है। इनडायरेक्टली ये डायबिटीज़ को फ़ायदा करता है, हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम को फ़ायदा करता है, हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम को फ़ायदा करता है, मस्कुलर सिस्टम को बहुत ही अच्छा फ़ायदा करता है। इनफैक्ट ये सारे बॉडी के सारी सिस्टम्स को अच्छे से एनहांस करता है और फ़ायदा करता है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। steam bath लेने के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं या नुकसान है? तो दोस्तों, steam bath लेने का कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन हाँ, रिस्क फैक्टर तो सभी चीज़ों में होता है। तो हमें कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए अगर हम steam bath लेना चाहते हैं तो। सबसे पहली बात, steam bath is a treatment, so शुरुआत में हो सके तो ये ऑब्जर्वेशन में लेना बहुत ज़रूरी है। या तो वेलनेस कोच या जिम इंस्ट्रक्टर या फिर naturopathy डॉक्टर के साथ मिलके कुछ टाइम तक steam bath लीजिए, फिर बॉडी हैबिचुअल हो जाने के बाद हम अपने तरीके से steam bath ले सकते हैं। steam bath को भूखे पेट ही लेना है या फिर अगर हमने खाना खाया है तो उसके तीन घंटे के बाद हम steam bath ले सकते हैं। और अगर हमें कुछ तकलीफ़ें हैं, जैसे कि हार्ट प्रॉब्लम है, जैसे कि ब्लड प्रेशर हमारा हाई है या फिर शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है, तो ऐसे समय पे naturopathy डॉक्टर के साथ मिलके कुछ precaution के साथ हम थोड़ा बहुत steam bath ले सकते हैं, अकेले बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। और इसके साथ जो steam bath की सावधानियां हैं, उसमें steam bath लेने से पहले हमें एक से दो ग्लास पानी पीकर ही स्टीम बॉक्स में बैठना चाहिए।
स्टीम बॉक्स में बैठने के बाद सिर पर ठंडे पानी का नैपकिन रखना चाहिए और अगर हम रूम स्टीम ले रहे हैं तो रूम स्टीम में भी हमें एक टॉवल को ठंडे पानी में भिगो के उसे सिर के ऊपर बांध देना चाहिए और फिर हमें स्टीम रूम में जाना चाहिए। इसके अलावा अगर steam bath लेने के तुरंत बाद, steam bath के दौरान अगर हमें कोई तकलीफ़ होती है, बेचैनी होती है या एंग्जाइटी होती है, चक्कर जैसा लगता है, तो तुरंत ही steam bath को steam bath को बंद करके steam bath में से बाहर निकल जाना चाहिए और तुरंत ही थोड़ा थोड़ा करके पानी पी लेना चाहिए। steam bath लेने के तुरंत बाद हमें ठंडे पानी से नहाना चाहिए या फिर नैपकिन को या टॉवल को भिगो के पूरे बॉडी को रब करके उसका ब्लड सर्कुलेशन नेचुरल कर देना चाहिए। और इसके अलावा जो हमें ध्यान में रखने वाली बात है वो है कि आराम, स्टीम लेने के बाद हमें पंद्रह से बीस मिनट तक ज़रूर आराम करना है। और इसके अलावा बहुत सारे प्रॉब्लम्स ऐसे हैं जिसमें steam bath हम हमें नहीं लेना चाहिए, तो उसके बारे में भी हमें जान लेना चाहिए। कौन सी कंडीशन में हमें steam bath नहीं लेना चाहिए? तो अगर किसी को एपिलेप्सी के अटैक आते हैं, मिर्गी के अटैक आते हैं, तो उनको steam bath नहीं देना चाहिए। अगर बहुत वीकनेस है, क्षीण शरीर है, टी बी जैसे प्रॉब्लम हुए हैं या फिर बहुत ही ज़्यादा उम्र की वजह से शरीर क्षीण हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में हम ऑब्जर्वेशन के साथ ले सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं लेना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान हमें steam bath नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा बॉडी में कहीं भी हेमरेजिक कंडीशन हो और ब्लड फ्लो निकल रहा हो तो ऐसी कंडीशन में हमें steam bath नहीं लेना चाहिए। स्त्रियों के लिए, स्पेशली बहनों के लिए, पीरियड्स अगर चालू हो तो पीरियड्स के दौरान steam bath बिल्कुल नहीं लेना है। और इसके अलावा हमें ये भी ध्यान रखना है, एक नियम जो सभी जगह पे यूनिवर्सली लागू होता है वो है अति सर्वत्र वर्जयेत। जी हाँ दोस्तों, steam bath के बहुत सारे लाभ हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत ज़रूरी है, लेकिन अति मात्रा में अगर किया जाए तो डेफिनेटली इसके नुकसान होते हैं। तो हमें steam bath पंद्रह से बीस मिनट ही लेनी है। गर्मियों के समय में हम इसे पाँच दस मिनट तक ले सकते हैं, ठंडी की सीज़न में हम इसे पंद्रह बीस मिनट तक ले सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा अच्छा है तो ले लेते हैं, इस ऐसा करके हमें नहीं लेना चाहिए। हफ्ते में एक बार, दो बार, मैक्सिमम तीन बार हम steam bath ले सकते हैं। अगर कोई स्पेशल पर्पज़ से ले रहे हैं, कोई स्पेशली detoxification के लिए ले रहे हैं, तो कुछ समय के लिए हम रेगुलर steam bath ले सकते हैं, लेकिन वो भी डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन के साथ ही। तो इस तरह से हम steam bath का अच्छे से अच्छा बेनिफिट ले सकते हैं। दोस्तों, आज के समय में steam bath बहुत ही उपयोगी साबित हो रहा है। जहां पर ये वायरल इन्फेक्शन हमें पूरे देश को, पूरे विश्व को रोके हुए है, वहां पर steam bath लेने की वजह से लोगों की immunity इतनी एनहांस हुई है कि pandemic में संक्रमण होने के बाद भी रिकवरी का रेट बहुत अच्छे तरीके से बढ़ गया है।
वो हम सभी ने इसका अनुभव किया है और हम जानते भी हैं इसके बारे में। लेकिन ये वीडियो आज मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ये सिर्फ संक्रमण के लिए या सिर्फ pandemic के लिए treatment नहीं है। ये treatment immunity enhancer treatment है, ये treatment डिटॉक्सिफाइंग treatment है। तो इसको रेगुलर यूज़ करने से हमारा पूरा बॉडी डिटॉक्सिफाई होता है और हम नेचुरली बहुत ज़्यादा हेल्दी रह सकते हैं। तो इसकी पूरे विश्व को ज़रूरत है, सभी को ज़रूरत है। तो अपने आसपास के जितने भी लोग हैं, अपने रिलेटिव जितने भी लोग हैं, उन सभी को ये वीडियो पहुंचाइए। steam bath की जानकारी सभी को दीजिए और steam bath लेते रहिए, Naturally Healthy रहिए। इसके साथ साथ एक काम और भी कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि Naturally Healthy कैसे रह सके इसके जो भी वीडियोस हम बनाते हैं वो हम आप तक ईजिली पहुंचा सके। आपको नोटिफिकेशन में ये वीडियोस आ जाए, इसके लिए बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, क्या और आप जानकारी लेना चाहते हैं हमसे, ये सारी चीज़ें कमेंट में बताइए। और हमसे जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।